इसी से जुड़ा एक सवाल है, आपने इसका जिक्र किया अभी, आपने देखा होगा उदयपुर अहमदाबाद रेलवे ट्रैक पर भी ब्लास्ट हुआ, उसका भी उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेरह दिन पहले किया था और रात को, शनिवार रात को वहां ब्लास्ट हुआ। कोई आपको पैटर्न दिखता है क्या ये कि प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया तेरह दिन पहले और शनिवार रात उस ट्रैक पे भी ब्लास्ट हुआ?
इसमें मैं ये मान रहा हूं कि राजस्थान सरकार को एकदम गहराई से इसकी तहकीकात करनी चाहिए।
आगे बढ़ता हूं, गुजरात को लेकर बार बार जब हम डिबेट करते हैं अक्सर एक सवाल उठता है ड्रग्स को लेकर। हर्ष भाई, आप गृह मंत्री हैं, अड्डा बना दिया, मतलब कहा जा रहा है कि ड्रग्स का हब बन गया गुजरात, छह हजार करोड़ की ड्रग्स पकड़ी जा रही है। हो क्या रहा है गुजरात में हर्ष भाई?
मैं यहां बैठे हुए सभी लोगों से मात्र एक सवाल करना चाह रहा हूं आज। ये ड्रग्स पाकिस्तान से आने वाले ड्रग्स माफिया अहमदाबाद शहर के कोई पुलिस स्टेशन में आके जमा नहीं करा गए हैं कि भाई साहब हम ये पाकिस्तान से 500 करोड़ रुपए का ड्रग्स लाए हैं, आप इसको जमा कर लो और हमको पकड़ के अंदर डाल लो। ये ड्रग्स को पकड़ने के लिए गुजरात पुलिस ने बहुत ही साहसिक काम किया है। गुजरात एटीएस भारत पाकिस्तान की बॉर्डर पे जाके गोलियों का सामना किया है। एक दो केसेस नहीं, हमने लगातार एक के बाद एक, आज 40 से ज्यादा पाकिस्तानी गुजरात की जेलों में बंद है। हमने ड्रग्स पकड़ा है, ये कोई आके जमा नहीं करा गया है। जो ये विपक्ष के लोग राजनीतिक मुद्दा बना रहे हैं उनको मैं पूछना चाह रहा हूं, देश का ड्रग्स का कैपिटल कौन सा राज्य है? आपको भी पता है ना, यहां बैठे हुए लोगों को भी पता है। आइए उनको बोलिए मेरे सामने आंकड़े लेके आए, हम दोनों के आंकड़े कंपेयर करते हैं। ड्रग्स पकड़ना ये अच्छी बात है या ड्रग्स का कारोबार चलाने लेना ये अच्छी बात है? नहीं, आप मुझे ये जवाब दीजिए।
नहीं, पकड़ी गई, पकड़ी जा रही है, छह हजार करोड़ की।
पकड़े तो पकड़ी जा रही है तो ये अच्छी बात है ना, हम लोग पकड़ रहे हैं, हमारी नीति साफ है भाई साहब। पंजाब की जेलों से ये कारोबार चल रहा है, हमने पंजाब की जेलों में ये जो कारोबार चल रहा है उसकी माहिती पंजाब पुलिस को तीन दफा दी है, आज तक कोई कदम नहीं उठाया उन लोग ने।
हर्ष भाई आपने
हमने मात्र गुजरात से ये ड्रग्स नहीं पकड़ा, हमने कलकत्ता के पोर्ट पे जाके ये ड्रग्स पकड़ा है, हमने दिल्ली में जाके ये ड्रग्स पकड़ा है, हमने पंजाब की जेलों में से चल रहा है ये टेरर नेटवर्क जो ये ड्रग्स का है ना पूरा, उसको फोड़ने के लिए ये जो काम किया है उसके बाद हमने उन लोग को माहिती दी है। वो लोग काम करना नहीं चाह रहे, उनकी नीति नहीं है कि ड्रग्स को ये देश में घुसने में बंद करने में मदद करनी है। हम लोग समाज की बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी उठाई है। हमने ड्रग्स पकड़ के मात्र गुजरात के नहीं, ये देश के युवकों का भविष्य बिगड़ने से बचाया है। यहाँ पे मेरे आज कई congress के मित्र भी यहाँ पे आए थे, मैं उनको भी सुन रहा था।
जी।
2020 में महाराष्ट्र में किसकी सरकार थी? थाने में सलीम नाम का एक युवक सब्जी की लारी चला रहा था और सब्जी की लारी के नाम पे वो वहां पे बहुत बड़े पैमाने में ड्रग्स बेच रहा था। गुजरात के सलाया में 100 करोड़ से ज्यादा के ड्रग्स की डिलीवरी लेने आया। अगर महाराष्ट्र में जब congress की सरकार थी, अगर उन लोग ने ये ड्रग्स माफिया को पकड़ा होता तो हमें नहीं पकड़ना पड़ता इसको। हमने ये नहीं देखा कि ये तो महाराष्ट्र जा रहा है, उसको जाने लो, हमारे में आंकड़े नहीं लेने हैं। हमने ये समझा कि ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है, देश के सभी वर्गों को साथ में मिलके, इसमें कोई राज्य अलग नहीं हो सकता, कोई सरकार अलग नहीं हो सकता। मेरा ये मानना है कि केंद्र सरकार में जिस प्रकार से मोदी साहब और अमित भाई जब जब डीजी कॉन्फ्रेंस होती है, ये ड्रग्स के मामला में बहुत गंभीरता से सभी सरकारों से निवेदन करते हैं और इसको किस प्रकार से पकड़ा जाए, उसमें नेशनल एजेंसीज किस प्रकार से मदद कर सकती है, उसके लिए वो बहुत गंभीर होते हैं। लेकिन कुछ राज्य ऐसे होते हैं कि जिनको ये कारोबार नीचे तक चलाने लेने में और कई फायदे होते हैं, वो हमेशा जहां जहां ड्रग्स पकड़ते हैं ना, तभी उनके पेट में दर्द होता है।
जी। आपने हर्ष भाई गुजरात पुलिस का जिक्र किया। गुजरात पुलिस ने बिल्कुल कोई डाउट नहीं है 6000 करोड़ की ड्रग्स पकड़ी गई। गुजरात पुलिस को लेकर ही एक विवाद हुआ था हाल फिलहाल में और आपका स्टेटमेंट बहुत वायरल हुआ था उस वीडियो से ज्यादा, खेड़ा वाला विवाद जिसमें पत्थरबाजों की पब्लिक फ्लॉगिंग की गई थी पुलिस द्वारा, जो कतई गलत है, कानूनन गलत है, आप भी उसको मानेंगे। आपने स्टेटमेंट दे दिया कि सिर्फ पत्थरबाजों का मानवाधिकार होता है क्या?
मेरा स्टेटमेंट अगर आप शांति से सुनोगे, एक तकलीफ क्या है कि आप लोग को जितना सुनना होता है उतना ही आप सुनते हो।
अच्छा,
मैंने ये कहा कि चुनाव के समय अचानक खड़ी हुई मानव अधिकार की कुछ संस्थाएं जब पत्थर मारने वाले पे अगर कोई कदम उठाते हैं ना, तभी मानव अधिकार की बात आती है। लेकिन मेरी गुजरात की धरती पे कोई नवरात्रि के समय गरबा खेल रहा है और मेरी ये गुजरात की बेटियों पे कोई पत्थर मारे, वो पत्थर मारने वाले के मानव अधिकार की बात करने वाले लोगों को मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि जिन्होंने पत्थर खाए हैं उनका मानव अधिकार नहीं होता क्या?
लेकिन सर पब्लिक फ्लॉगिंग वो तो गलत है ना।
पब्लिक फ्लॉगिंग, मैं पब्लिक फ्लॉगिंग की बात ही नहीं कर रहा हूं।
आप सरेआम अगर
आप, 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 आप अभी भी वापस आपको जितना सुनना है उतना ही आप सुन रहे हो।
नहीं, लेकिन अगर पुलिस सरेआम,
मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं कि अगर आप पत्थर मारने वाले पे कदम उठाए तो आप अचानक से देश भर में से ये देश को तोड़ने वाली जो टुकड़ियां है ना, वो मानव अधिकार के नाम पे इनको पत्थर मारने वाले पे क्यों कदम उठाए? अरे भाई साहब, आगे के दिन मेरे राज्य की बेटियों पे जो पत्थर मारे थे तभी भी तो कुछ बोलना चाहिए ना, तब क्यों कोई नहीं बोला? तब एक भी राजनीतिक पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के अलावा एक भी राजनीतिक पार्टी गुजरात में एक भी जन ने अगर एक भी शब्द निकाला है तो आप डेटा निकालिए।
सर पुलिस को लाइन हाजिर किया गया ना, लेकिन नहीं, गलत है सर, मैं उसके खिलाफ हूं, गलत है।
बेट नहीं, ये बेटियों को पत्थर मारना ठीक है, आप मुझे बताइए। बेटियों को पत्थर मारा, उनकी ये बेटियों के मानव अधिकार का क्या?
पब्लिक फ्लॉगिंग सही है क्या?
मैं पब्लिक फ्लॉगिंग की बात ही नहीं कर रहा हूं, आप वापिस वो बात पकड़े।
तो करिए ना, आप क्यों नहीं कर रहे हैं?
मैं तो मात्र ये बोल रहा हूं कि मानव अधिकार की बात हर समय होनी चाहिए। पत्थर मारने वाला का भी मानव अधिकार है, लेकिन पत्थर खाने वालों को भी तो सोचिए कभी भाई साहब। मेरे राज्य में, मेरे राज्य की धरती पे कोई गरबा खेलने वाली बेटियों पे कोई आंख ऊंची करे तो वो नहीं चला लूंगा मैं, ये एकदम स्पष्ट है।
अच्छा, इसको भी, क्योंकि आपके बयान को भी सॉफ्ट पोलराइजेशन एक तरीके से माना गया। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं ना, मैं, मैं आगे बढ़ू।
नहीं नहीं, ये, ये आप, आप, आप मुझे, आप मुझे, आप मुझे एक सवाल, मुझे भी आज देश की जनता आपको भी सुनना चाहती है।
अच्छा ठीक है, बताइए जी।
चुनाव भले मेरा ही है, लेकिन आपको भी सुनना चाहती है।
हाँ बताइए।
मानव अधिकार पत्थर मारने वाले का ही होता है क्या?
नहीं, उनका भी होता है, उनका ही नहीं होता, उनका भी होता है।
तो मानव अधिकार जिन जिन्होंने जिन जिन ने मानव अधिकार की पत्थर मारने वालों के मानव अधिकार की बात की है, उनके पूरे पत्र आप पढ़ लीजिए। उन्होंने कहीं पे भी एक लाइन भी लिखा है कि, कि ये लोग ने जिनको पत्थर मारा है उनका भी मानव अधिकार होता है और इस प्रकार का काम नहीं करना चाहिए।
हाँ, उन्होंने ठीक बात है, ठीक बात, ठीक बात।
तो ये धार्मिक भड़काऊ इस प्रकार के पत्र के माध्यम से गुजरात में किस प्रकार से अशांति फैलाई जाए उसका प्रयास करने वाली टोलकी है, और ये टोलकियों को तो मैं जवाब दूंगा।
ये बेट द्वारका में उसको लेकर भी कहा जा रहा है, इतना डेमोलिशन ड्राइव वहां पर हुआ, उसको लेकर कहा गया कि ए,
भगवान कृष्ण की जमीन है भाई, वो वहां पे इस प्रकार की डुप्लीकेट मजार हम नहीं चलाएंगे, एकदम स्पष्ट है।
नहीं इतनी।